नमस्कार, स्वागत है आपका गिटार के एक और लेसिन में और इस लेसिन में हम सीखेंगे कि गिटार की स्ट्रिंग्स को क्या कहते हैं, उनके क्या नाम हैं पिचिस को क्या कहते हैं, स्केल्स क्या होते हैं, ठीक है तो पिछला एपिसोड अगर आपने नहीं देखा है तो उसे जाके देख के आईए फिर हम इस एपिसोड पर आएंगे ताकि आपको और क्लियर हो जाए कि हम इस एपिसोड में क्या करने वाले है जैसा कि पिछले एपिसोड में मैंने आपको बताया कि दो अलग-अलग फॉर्माट्स में यह लेसंस चलने वाले है एक तो सोलो इस्ट और एक विट सिंगिंग ठीक है तो उससे भी पहले हम जो बिगनिंग की जो चीज़े होती है उनको समझने की कोशिश करता है कि बिगनर्स के लिए क्या महत्वपूर्ण क्या महत्वपूर्ण थियोरीज होती है क्या हमें सीखना चाहिए यह हर फॉर्माट में चलेगा यह ऐसा नहीं है कि कुछ अलग अलग बता रहा हूँ मैं तो हमारे जो मैंने अभी जो गिटार ले रखा है वो है अकूस्टिक गिटार आपने पिछले एपिसोड में देखा होगा कि मैंना आपको बताया है कि गिटार में 6 स्ट्रिंग्स होती है छे स्ट्रिंग्स होती है जिसके लिए आपको एक इंस्ट्रुमेंट भी बताया था जिस कॉंप्लेक्ट्रम कहता है यह होती है ठीक है आप इसे देख सकते हैं यह triangular shape की होती है जिसमें एक kona आगे निकला हुआ होता है इससे हम guitar play करते हैं इसको पकड़ने का तरीका भी मैंने आपको बताया था कि आपकी जो first finger और जो thumb है उसके बीच में कुछ इस तरह से plant होती है तो यह जो basics है अगर आपको नहीं समझ में आ रहे हैं तो आपको और clear हो जाएगा ठीक है तो यह मैंने आपको पूरा बता दिया था अब आप देख सकते हैं कि मैंने कैसे अपने fingers को position कर रखी है मैंने आपको पिछल एपिसोड में एक exercise दी थी कि आपको हर एक string को एक एक बार play करना है जैसे फिर इसको उपर की तरफ भी play करना है ठीक है यह मैंने आपको एक exercise दी थी अब इन strings के नाम मैंने आपको कहा था कि मैं अगले एपिसोड में बताऊँगा जो कि यही एपिसोड है तो इन strings के नाम हमारे जो pitches है हमारे जैसे मैं अगर Indian format में हम Indian classical की बात करें तो हमारे जो सुर है जैसे सारे गामा पधनीसा सानी धपा मगारेसा साथ सुर होते हैं तो इन्हें हम जब Western format में pitches कहते हैं हम इनके जब नाम बदलते हैं तो इनके जैसे हमने कहा कि हम पहली काली दूसरी काली तीसरी काली किसी ने Indian classical थोड़ा सा सीखा है तो उसे पता होगा यह हमारे pitches के नाम रहते हैं Indian classical में Western में हम इन्हें हमारे alphabets के थुरू denote करते हैं जो कि आपको i button में एक वीडियो मिल जाएगा Master Nishad ने इसको समझाया वा है कि Indian classical थो Western में pitches के नाम क्या-क्या होते हैं तो आप यह वीडियो जाके देख सकते हैं यहाँ पर आपको link मिल जाएगा अब हलाकि मैं इस episodes को ज़्यादा लंबा नहीं करना चाहूंगा ताकि आपको main guitar format सीखने को मिले तो आप इसलिए अलग-लग वीडियो पर जाके यह सब सीख सकते हैं जो हमारे अलड़ी बनाएवे वीडियो जहां पर हमने यह सब बताया हुआ है अब guitar के जो names होते हैं वो pitches के according ही हमने derive किये हैं जो हमारे pitches हैं उसके हिसाब से हमने guitar के strings के नाम रखे हैं जैसे कि मैं एक बार के लिए आपको नाम बता रहा हूँ स्क्रीन पर आपके पास एक पूरा लिखावा आ जाएगा जैसे यह है E A D G B E घिक है guitar आपके पास अगर हो तो आप अभी आपके guitar को देख सकते हैं कि उसमें जो सबसे मोटी वाली string है जो सबसे उपर वाली string है यह वाली इसको हम कहते हैं E इसके नीचे वाली string को हम कहते हैं A अब इसके नीचे वाली string को हम कहते हैं D इसके नीचे वाली string को हम कहते हैं G इसके नीचे वाली string को हम कहते हैं B और इसके नीचे हम कहते हैं वापिस E ठीक है, ये दो बार EQ आया है, क्योंकि ये E होगा, low note वाला, low pitch down E है ये, और ये same note पे high E है, दोनों frequency match कर रही है, अब गिटार में एक चीज होती है, कि हम इसके नाम तो forward, यानि जब हम downward की तरफ जाते हैं, उपर से नीचे की तरफ जाते हैं, तब आपको इसके जो series है, वो हम E, A, D, G, B, E ऐसा कहते हैं, पर जब हम strings क्या count करते हैं, जब हम strings को number देते हैं, जैसे for example हमने 3rd string बोला या 4th string बोला, 5th string बोला, तो आपके मन में क्या आया होगा, कि ये होगी 3rd string, है ना, 4th string बोली, तो ये होगी, ये आप समझते हैं ऐसा, पर, actual में क्या होता है, कि जो strings के counting होती है, वो हमेशा नीचे से चालू की जाती है, यानि 1st string कौन सी होगी, 1st string ये वाली होगी, जो सबसे नीचे की तरफ है, है ना, E, जो high note वाला E है, पतली वाली जो string है, उसको हम कहते हैं, 1st string, तो 2nd string कौन सी है, उसके उपर B, 3rd string होई G, 4th string होई D, 5th string होई A, और वाल पर 6th string होई E, ठीक है, तो हम हमेशा counting जब करते हैं strings की, हम उसको number से जब denote करते हैं, तब strings को हम कहते है, 1, 2, 3, 4, 5, 6, ठीक है, नीचे की तरफ से count करना है, और अगर आप इनके नामों के हिसाब से, इनके names के हिसाब से, अगर आप इनको derive करते हैं, तो हमेशा उपर से नीचे की तरफ जाते हैं, यानि E, A, B, G, B, E, ठीक है, अब यह जो मैं नाम ले रहा हू यह एक-एक pitch है, इन ही pitch पे इन strings को tune किया जाता है, tune का, जो guitar tuning का एक episode है, वो मैं अलग से बाद में दे दूँगा, जब थोड़ा सा beginning हमारा आगे बढ़ चुका होगा, तो यह E, A, D, G, B, E, हम इन strings को इन नाम के according इस pitch पर tune करते हैं, ठीक है, तो यह जो मैंने आपको पिछ ठीक है, यह वाली exercise को और आगे लेके जाते हैं, अगर आपको नाम clear हो गया हो, कुछ भी doubt हो, एक बार वापिस आप पीछे जा सकते हैं, और इस चीज को समझ सकते हैं, कहीं भी आपको beginning lessons में कोई doubt नहीं रखना है, जब आपको doubt रहेंगे तो आगे जाके जब चीजे तब शायद कहीं न कहीं वो चीज खलेगी, इसलिए हमेशा आप समझ के चलिए, गिटार में कोई भी चीज मुश्किल नहीं है, हमेशा आपको हर चीज का तोड कहीं न कहीं मिल जाता है, कोई भी संगीत में कोई भी instrument हो, उसका तोड हमेशा कहीं न कहीं होता ही है, ठीक है, तो एक इस lesson का जो मैंने आपको बताया था कि upward और downward जब आप जाते हैं तो हम एक-एक string को दो दो बार play करते हैं जैसे ठीक है तो अब एक-एक string को दो बार play करना है कैसे एक upward stroke से एक downward stroke से यह उस exercise का next part है जो कि आपको आप practice करना है कैसे यानि कि एक string को दो बार बजाना है एक बार upward stroke से एक बार downward stroke से ठीक है एक बार वापिस बताता हूँ कैसे इसी को वापिस उपर लेके आईए तो यह आपके लिए हो गई एक next exercise इस exercise को regular practice कीजेगा बाके exercises को भी practice कीजेगा ताकि आपकी strings पर command हो जाए है ना हम अगर strings जब play करते हैं for an example अगर chords play करूँ कोई भी chord play करूँ तो भाँ पर इन strings का बड़ा रोल होता है कोकि कई strings में हमेशा six strings play नहीं होगी कुछ five होंगी कुछ four होंगी है ना तो इस वज़े से इन strings पर command होना काफी ज़रूरी है यह beginning का एक part होता है तो मैं दोनों formats के लिए कहूँगा कि अगर आप solo बजाना चाहिए या singing के साथ बजाना चाहिए तो आपको यह exercise अच्छे से आनी चाहिए आपको strings पर command होनी चाहिए यह जो fretboard है इस part का नाम fretboard है तो इस fretboard पर हम कुछ देर बाद आएंगे जब हमारा यहाँ पर command हो जाएगी फिर हम इसके बाद इस part को touch करेंगे ठीक है तो आज के lesson में सिर्फ इतना ही अगर आपको कोई भी doubt हो कुछ भी हो मेरा whatsapp number आप नीचे स्क्रीन पर देख सकते हैं और मुझे contact कर सकते हैं online classes के लिए contact कर सकते हैं कुछ भी doubt हो तो आप please मुझसे share कीजे कमेंट में लिखिये और देखते रहे है संगीत प्रभावर्ल का चैनल थेंक यू